अस्सलाम वालेकुम, welcome to Shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में अहम खबर को शेयर किया जाएगा कि यूके में मौजूद इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए अमनेस्टी को लेकर बहुत ही अहम अपडेट्स जारी हुई है। जैसा कि आप जानते ही हैं कि काफ़ी टाइम से अमनेस्टी को लेके काफ़ी मामलात और बातचीत जो सी है वो चल रही है और आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि कौन सी नई डेवलपमेंट हुई है जिसके ज़रिए अब चांसेस बन रहे हैं अमनेस्टी मिलने के, जो कि अनकरीब इसका फ़ैसला देखने को और सुनने को मिल सकता है। और मज़ीद इसी जानिब से एक बिल भी पेश किया जा रहा है और ये बिल किन की तरफ से पेश किया जा रहा है और आने वाली नई डेवलपमेंट इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए क्या होने जा रही है, तो इसी हवाले से तमाम तर डिटेल आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो इसलिए हमेशा की तरह आप सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा और वीडियो को आगे भी शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपडेट को। तो जैसा कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और यूएनओ तो इनकी तरफ से भी यूके में मौजूद जो इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए यानी कि इमिग्रेंट्स के हक़ में अब आवाज़ को बुलंद किया जा रहा है और हुकूमत को फोर्स किया जा रहा है कि यूके में मौजूद इलीगल इमिग्रेंट्स को भी वैक्सीन लगाई जाए और उनसे उनका स्टेटस ना पूछा जाए ताकि उनको भी वैक्सीन लगाई जाए बिना स्टेटस के। तो इसी जानिब से यूके की हुकूमत ने इन ऑर्गेनाइजेशन की बात मानी, इसका ऐलान भी उन्होंने अब कर दिया है, जो कि मैं आपको अपनी पहले वाली वीडियो में इसकी डिटेल आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो अब यूके में मज़ीद महाजरीन तंजीमों का हुकूमत को ये भी कहना है कि ये सिर्फ काफ़ी नहीं कि इलीगल इमिग्रेंट को वैक्सीन लगा देना और फिर इनको ऐसे ही छोड़ देना, कि ऐसे इलीगल इमिग्रेंट्स के बारे में मज़ीद सोचा जाए। तो इसी जानिब से 140 के करीब ऐसी तंजीमें हैं जिन्होंने हुकूमत के सामने ये मुतालबा रख दिया है कि अब इलीगल इमिग्रेंट्स को यूके में लीगल स्टेटस दें और इसी जानिब से इन तंजीमों की जानिब से यूके के पार्लियामेंट में भी बिल को पेश करने के बारे में गौर किया जा रहा है कि वैक्सीन लग जाने के बाद यूके की हुकूमत इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए अमनेस्टी का भी ऐलान करे और उनको भी लीगलाइज करे। और इन ही तंजीमों की तरफ से इस बिल को यूके के पार्लियामेंट में आने वाले दिनों में पेश किया जाएगा। और इसी तरह जो इंसानी हकूक़ की अदालत है तो वो भी इस बिल और इन तंजीमों का साथ दे रही है। तो अब ये आने वाले दिनों में जब ये बिल पेश किया जाएगा तो फिर हुकूमत की तरफ से मंजूरी दे दी जाती है या फिर नहीं, जो भी रिपोर्ट आएगी मैं आप लोगों के साथ जल्द इसकी डिटेल शेयर करूंगी। लेकिन अब उम्मीद बहुत ज़्यादा बढ़ गई है कि आने वाले दिनों में यूके की हुकूमत ज़रूर इलीगल इमिग्रेंट्स को लीगलाइज करने की तरफ जाएगी, उनके लिए लाजमी तौर पर अमनेस्टी इमिग्रेशन का प्रोग्राम लेकर आएगी। तो ये थी आज की अहम तरीन अपडेट जो आप लोगों के साथ शेयर की गई है। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। इसी के साथ मिलती हूँ फिर मैं आप सबसे किसी लेटेस्ट अपडेट में।
तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you, खुदा हाफिज़।